Welcome to Only IS, स्वागत है आप सभी लोगों का Current Affairs Revision for Prelims 2021 में Miscellaneous Current Affairs का ये हमारा पांचमा लेक्षर है आज के सेशन में हम जनवरी महिने के Miscellaneous Current Affairs को रिवाइस करेंगे इस पूरे सेशन की जो PDF है वो आपको Only IS की वेबसाइट पर एवेलेबल मिलेगी उसके लिए आपको वेबसाइट के डाउनलोड सेक्षन में जाना होगा किसी भी अधर PDF को अवेल करने के लिए आपको Only IS के टेलिग्राम चैनल को जोईन करना होता है तो चलिए सुरुआत करते हैं इस सेक्षन का First Important Article Global प्रवासी रिस्ता Portal के बारे में है यह Portal Minister of State for External Affairs ने अभी हाल ही में लाँच किया है इस Portal के माध्यम से जो इंडियन डैस पूरा पूरी दुनिया में है वो इंडिया से खुद को कनेक कर पाएगा Portal एक Dynamic Communication Platform की तरह वर्थ करेगा सभी इंडिया के जो प्रवासी हैं उनके लिए इससे जो इंडियन government है वो जो overseas इंडियन community है उसके साथ अच्छी तरीके से connect कर पाएगी communicate कर पाएगी apart from that इसमें जो mobile app है वो डैस पूरा यूज कर पाएगे और international यूज कर पाएगे जो Portal है वो web interface की तरह काम करेगा इसका इसमान हम various missions के लिए कर पाएगे जो हमने डैस पूरा के लिए launch किया है जो Portal है उसमें इंडियन डैस पूरा खुद को register भी कर सकते हैं कि वो NRI हैं PIO है या फिर OCI है ठीक है इस लिहाज से वो इंडिया से connect कर पाएगे ये communicate करने में मदद करेगा डैस पूरा को real time basis में हम उनके साथ communicate कर पाएगे हमारा अगला आर्टिकल है वो National Metrology Conclave के बारे में है Conclave का मतलब होता है बैठक या फिर सभास तंगोश्थी कह लीजिए हमारे Honorable Prime Minister ने अभी एक inaugural address दिया National Metrology Conclave के लिए हाल ही में एक video conferencing के जरीए महाँ पनोंने कई सारी important बाते करी तोनी बातों पर यहाँ पर कुछ important points collect किये गए है तेकि methodology का मतलब होता है माप पध्धती किसी सीच को accuracy के साथ evaluate करना इस conclave को organized किया गया था National Metrology यहाँ पर organized किया गया था CSIR NPL के दवारा that stands for Council of Scientific and Industrial Research National Physical Laboratory के दवारा इसकी जो theme थी that was methodology for the inclusive growth of the nation अब यहाँ पर जो हमारे prime minister थे उन्होंने इस पूरे conclave को dedicate किया National Atomic Time Scale के लिए भारतिय निर्देशक द्रवे के लिए और foundation stone भी रखा गया National Environmental Standard Laboratory का तो इनके बारे में भी जान लेते हैं first of all बात करते हैं National Atomic Time Scale के बारे में तो जो National Atomic Time Scale है वो Indian Standard Time को बहुत accurate बनाएगा in fact उसकी accuracy को हम 2.8 nanosecond तक ensure कर पाएंगे बात करते हैं भारतिय निर्देशक द्रवे के बारे में यहाँ पर देखें टेस्टिंग वगरा की जाएगी laboratories में हम quality assurance करेंगे यहाँ पर देखें हर द्रवे को एक standard के तौर पर establish किया जाएगा like अगर silver है तो silver अगर इस quality का है तो यह सबसे standard है इससे कितना कम है उतना sub-standardization यहाँ पर declare कर सकते हैं तो एक निर्देशक द्रवे होगा जो बताएगा कि हाँ यह quality सबसे accurate quality यह है तो इसके लिए यहाँ पर इस laboratory में काम होगा National Environmental Standard Laboratory की बात करें तो यह इंडिया को self-reliance देगा कि जो ambient air या फिर industrial emission monitoring equipments हैं हम उनके certification को थोड़ा बहतर कर सकें यहाँ पर जो अगला article है वो tampon text के बारे में है उसके abolition के बारे में है UK ने अभी इस tax को abolish कर दिया 5% value added tax लगता था women के sanitary products पर यसे tampon tax कहा जाता था अब देखे हुआ यह कि इसे abolish करने के बाद अब जो Britain है वो कुछ ऐसे देशों के study में आ गया है जहाँ पर ऐसे sanitary products के उपर tax नहीं लगाया जाते जिसमें India, Australia और Canada भी आते हैं December 31 तक UK के लिए possible नहीं था because UK EU का part था और EU में जो common tax का mechanism है उसमें sanitary napkins और जो products हैं उन्हें 5% tax के embed में रखा गया था और इन्हें non-essential products माना जाता था लेकिन अब चुकि जो UK है वो EU से बाहर आ गया है तो वो आसानी से asset access eliminate कर सकते हैं उन्होंने कर भी दिया अब वो EU के डिलेक्टिव मानने के लिए bound नहीं है हलाए कि Republic of Ireland ने जो sanitary products हैं उनके उपर जो वैट था उसे पहले ही खतम कर दिया था although वो EU के member थे इसका reason ये था क्योंकि उनका जो उन्होंने पहले ही ऐसे regulations बना रखे थे कि इस पर कोई भी text नहीं लगेगा जब वो EU के member नहीं बने थे तभी से उनके पास ये mechanism था तो इसलिए उसमें कोई हस्तक छेप नहीं हुआ 2020 में जो Scotland है वो पहली ऐसी country बन गई जिसनी sanitary products को free of cost available करने के लिए बोल दिया ऐसी लोगों के लिए ऐसी महिलाओं के लिए girls के लिए जिने इसकी बहुत ज़रूरत है अब यहाँ पर यह आपको temp and text के बारे में पता चल गया जो अगला article है वो digital media literacy program के बारे में है देखिए कई बार अब ऐसा देखा जाता है कि लोग social media platforms का सहरा लेते हैं news avail करने के लिए कोई twitter पे लोगों को follow कर रहा है कोई facebook का इस्तिमाल कर रहा है कोई instagram के जरीए news collect कर रहा है अब जो social media platforms है वहाँ से news collect करने में काफ़े risk होता है क्योंकि most of the time हम उन्यूज को सही मानते हैं लेकिन उनके गलत होने के संभावना काफ़ी जादा होती है केला के सरकार इस बात को लेकर काफ़ी concerned है उन्हों अभी हाल ही में digital media literacy program चलाया announce किया है in fact की चलाएंगे और इसको नाम दिया गया है सत्यमेव जैते कि जो information आप अवेल कर रहे हैं social media platforms के जरिए उसमें wrong information कौन सी है wrong information तेजी से faulty क्यों है क्या precautions लेने चाहिए ताकि हम social media पर सही content consume करें fake news को spread करने वाले लोगों को आखिर फाइदा क्या होता है वो ऐसा करते क्यों है और लोगों को क्या steps लेने चाहिए ताकि वो इससे बस सकें और इन्हें रोख सकें यह सारी चीज़े जब लोगों को पता होंगी तो लोग conscious होंगे चुकि smartphone और internet का जो penetration है वो केला में comparatively जादा है बड़ी संख्छा में लोग वहाँ पर social media का इस्सेवाल करते हैं इवन news updates के लिए जो की काफे दिक्कत वाला होता है अगर आपको गलत news मिल रही है तो इसलिए लोगों को समझना होगा कि क्या laws and benchmarks हैं जो की social media को control करते हैं और यहाँ पर हमें कैसे truth और untruth से बचना होगा उसके बीच वा distinction ensure करना होगा यह जो word है सत्यमे उजयते इसके बारे में भी जान लेते हैं truth alone trump सत्य की सदैव जीत होती है यह मुंडक उपनिशस्त से लिया गया है जो की एक हिंदी scripture है जब हमारा देश आजाद हुआ तो इसे national motto के तौर पे स्विकार किया गया 26 जनवरी 1950 को इसे देवनागरी script में लिखा गया है जो lion capital of asoka है वहाँ पर और यह हमारे Indian national emblem का एक integral part भी है सत्यमे उजयते हमारी जो currency है और कई से national documents पर side में लिखा हुआ मिलता है जो हमारा last article है वो Korea Superconducting Tokamak Advanced Research के बारे में है जिसे आप popularly artificial sun कह सकते हैं artificial sun जिस पर अभी हमने चाइना के बारे में एक article को समय पहले discuss किया था इस पर South Korea भी काम कर रहा है तो जो South Korea है उन्होंने अभी एक highest level of temperature अवील किया है जहाँ पर nuclear fusion का इस्तेमाल किया जाता है energy generate होने का वो तरीका जो sun में मिलता है सूरज में मिलता है तो ये सूरज की तरफ चमकता नहीं है ये प्रकार की facility है आप research facility कह लिजी जैसा कि image में देखाया गया है हम artificial sun इसलिए कह देते हैं क्योंकि जिस mechanism से sun में energy पैदा होती है बिल्कुल उसी mechanism का इस्तेमाल करके यहाँ पर energy पैदा की जाती है तो इस facility में 20 second तक 100 million degree Celsius का temperature अवेल किया गया ये temperature इस research facility की जो दिवारे हैं इनको touch ना करें इसलिए इसको एक magnetic field से spread होने से रोग दिया जाता है क्योंकि अगर ये किसी भी दिवार से touch करेगा चाहे वो concrete की हो या किसी भी metal की हो वो उसको गला देगा अब ये 100 million degree Celsius temperature है कितना जादा इसका अंदाज़ा आप ऐसे लगा सकते हैं कि जो सूरज है वहाँ पर 15 million degree Celsius का temperature होता है मतलब ये जो artificial sun में energy level अवेल किया गया है वो sun के comparison में 6.6 times जादा है तो अगर एक magnetic field create करके उसके चारो और इसे उस facility की दिवार से टच होने से ना रोका जाए तो कि आपको लगता है इतना temperature कोई भी metal जेल पाएगा इसे जो नाम दिया गया है वो है KSTAR वही Korea Superconducting to Kamak Advanced Research उमीद की जाती है कि अगर ये facilities, ये research सफल होती है और इसका easy इस्तिमाल किया जा सकता है तो आने वाले समय में हमेरे पास एक बहुत strong source of energy होगा प्रवासी भारते दिवस के बारे में है 16 प्रवासी भारते दिवस को अभी 9 जनवरी 2021 को celebrate किया गया जबकि COVID-19 चल रहा है इसे देखे 2003 में for the first time observe किया गया था 2015 के बाद से इस इवेंट को बाइनियल कर दिया गया है नहीं कि दो साल में एक बार जो प्रवासी भारते दिवस है इसे मनाया क्यों जाता है यह उस दिन को याद करते हुए मनाया जाता है जब 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जी South Africa से इंडिया वापिस लोटे थे 9 जनवरी को इसलिए हर दो साल में एक बार इसे अब सेलिब्रेट किया जाता है Ministry of External Affairs इसको लेकर पुरी तयारिया करती है देश यह होता है कि जो दूसरे देशों में इंडियन्स रह रहे हैं उवर्सीज इंडियन्स हैं उनके साथ हम कनेक करें और यह इंशूर करें कि वो mutually benefit beneficial agreements में involved हों इंडिया के साथ और इंडिया की growth में अपना contribution दें अभी जो theme रही that was contributing to आत्म निर्भर भारत यह platform देता है ओवर्सीज इंडियन कम्यूनिटी को कि वो इंडिया के लोगों के साथ जोड़ें government के साथ चोड़ें और जो उनके ancestors की land है उसके development के लिए उसके hit के लिए कुछ करें अगला article है वो खादी प्रकरतिक paint के बारे में है अभी हाल ही में हमारे union minister for MSME ने इसे launch किया यह काफि बढ़िया एक paint है जो कि anti-fungal और anti-bacterial properties रखता है नुकसान नहीं करेगा eco-friendly है toxic नहीं है गाय की गुबर से बनाया जाता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि गाय की गुबर की महक आपको इसमें मिलेगी or rollless है cost effective भी है सस्ता भी है खादी and village industries commission ने इसे develop किया है Bureau of industry standards ने इसे certified भी कर दिया है इसमें कोई heavy metal नहीं है lead mercury, chromium, arsenic, cadmium यह सब इसमें नहीं है मतलब अच्छा है local manufacturing को boost करेगा अगर इसका ज़रा इस्तेमाल होगा तो और local level पे employment भी मिलेगा article handle passport index 2021 के बारे में है उसके पहले कल जब हम बात कर रहे थे LCA teges के बारे में तो वहाँ पर जब हम LCA teges की speed पर mac के उपर चर्चा कर रहे थे तो मैंने कलती से mac को speed of light बता दिया था actually यह speed of sound होता है तो यहाँ पर यह correction मैं mention कर रहा हूँ आप इसे ज़रूर से ध्यान रखिएगा अब चलते हैं अपने article की ओर Henle & Partners ने अभी हाल ही में Henle Passport Index 2021 रिलीस किया देखे इसको रिलीस करने के सुरुवात 2006 में की गई थी Henle & Partners Visa Restriction Index के तौर पर इसका नाम तब HVRI हुआ करता था बाद में जनवरी 2018 में इसका नाम बदल कर Henle Passport Index रख दिया गया अब यह जो Passport Index है वो यह बताता है दुनिया भर में सभी देशों के Passports को रैंक करता है कि किस देश का Passport ज़ादा Powerful है, किस का कम Powerful है Powerful होने का मतलब यह नहीं है कि हाँ किस देश का Passport जो है वो Metal का बना है किस का Paper का बना है, मतलब यह है कि इस Passport के सहारे आप कितने destinations पर बिना prior visa लिए पहुँच सकते हैं एक concept होता है visa on arrival का मतलब आप उस country में पहुँच जाएए उसके बाद वहाँ पर counters बने होते हैं वहाँ पर जाएंगे और आपको वो visa दे देंगे लेकिन ये सुविधा सभी देस सभी देसों को नहीं देते हर देस कुछ ही countries को ये सुविधा देता है कि आपके लोग हमारे यहां आएंगे तो हम visa on arrival दे देंगे तो किस देस के पास कितने जादा देसों में ऐसी सहुलियत है इसके basis पर ये passport index उन countries को rank करता है जो data इस्तिमाल किया जाता है वो International Air Transport Association का data होता है जो कि कई सारे travel information अपने पास रखते हैं बाकी Henle and Partners Research Department अपनी researches भी individual basis पर करता रहता है क्या निकल कराया Japan ने इस ranking को top किया मतलब सबसे जादा आदेस Japanese लोगों को welcome करते हैं बिना visa के वो 191, 191 destination पर बिना visa के जा सकते हैं वहाँ पर जाने के बाद उनको visa मिल जाएगा इंडिया को जो rank मिली है that is 85th जो कि बहुत अच्छी नहीं है हमारा जो visa free score है वो 58 है यानि कि हम 58 countries में बिना visa के विजट कर सकते हैं वहाँ जाने पर हमें visa on arrival लेना होगा पाकिस्तान की rank 107 है नेपाल की 104 है इस लिहाँ से ये worst passport to hold की category में आते हैं जहां पाकिस्तान को 32 countries, नेपाल को वही 38 countries ही या destinations ही welcome करते हैं बिना visa के visa on arrival के basis पर वर्ष पासपोर्ट की बात करें तो सीरिया, एराक, अफगानिस्तान की condition सबसे ज़्यादा खराब है जहां पर उनका score महस 29, 28 and 26 respectively है follow करने होते हैं, even existing companies को भी कई सारे compliance follow करने होते हैं, अब इस compliance में कई तरीके के रिक्कते होती हैं, कई सारे compliance तो ऐसे हैं जो बेकार के हैं, जिनका कोई मतलब नहीं है, लेकिन वो still exist करते हैं और कई बार जो compliance होता है, उसमें एक व्यक्ति को authorities के सामने जाना होता है वहाँ पे corruption के chances भी बढ़ते हैं तो हाल ही में DPIIT यानि के Department for Promotion of Industry and Internal Trade ने एक regulatory compliance portal लाँच किया जो citizens, industries और government के बीच में एक bridge की तरह काम करेगा उद्देश ये है कि regulatory burden को कम किया जाए बिजनेस के लिए भी, surgeons के लिए भी ये एक प्रकार का online repository है इस repository में जितने भी compliance है उनकी proper जानकारी होगी और उनका mechanism भी दिया गया होगा feature ये है कि सभी central ministers, states and uts को ये कहा गया है कि आप compliance को simplify करिए, rationalize करिए और जब उन्हें simplify कर दिया जाएगा तो वापिस से उसे इस portal पर update कर दिया जाएगा तो businesses को लोगों को पता चल जाएगा कि अब ये compliance उन्हें follow नहीं करना है At the same time, जो industry stakeholders हैं वो उसी के हिसाब से जो compliance वगएरा हैं उन्हें submit कर सकते हैं यहाँ पर इस बात का भी ध्यान दखा जाएगा कि कम से कम contact हो जो भी compliance authorities हैं उनके साथ businesses या फिर जो citizens हैं उनके बीच में तो इससे corruption के chances भी कम होंगे DP IIT एक nodal department के तरह काम करेगी इस पूरे portal के लिए वो नेशनल रोड सेफटी काउंसल के बारे में है Union Minister for Road Transport and Highway उन्होंने अभी हाल ही में 19th meeting नेशनल रोड सेफटी काउंसल की address की जहां पर ये target रखा गया कि 2025 तक रोड पर होने वाले accidents को 50% तक कम किया जाएगा तो नेशनल रोड सेफटी काउंसल है क्या ये पृटार के advisory body है जिसे Motor Vehicle Set of 1988 के Section 1 215 के तहट बनाया गया है objective ये ही है कि road safety को हम कैसे improve कर सकते है और इस council के जो chair person होते है वो union minister of road transport and highways ही होते है article है that is about green bond green bond जैसा कि नाम से इस पर्ष्ट है ये किसी green purpose से इस्तिमाल किया जाता होगा context क्या है context ये है कि भी RBI ने ये कहा कि इंडिया में green bond को issue करना comparatively महंगा है other bonds के comparison में ऐसा कई सारे कारणों से है एक तो green bonds के बारे में लोगों को कम जानकारी होती है दूसरा investors के मन में एक perception होता है कि जो green bond में companies investment लेती है वो कम performing होती है इसलिए उन्हें अच्छे returns मिलने की संभावना नहीं होती at the same time जो green bond में company investments लेती है वो बहुत ज़्यदा cost benefit निकाल नहीं पाते तो उन्हें high return देना पड़ता है ताकि वो investors को attract कर सके इस वज़र से green bonds इंडिया में कम performing रहे हैं bonds इसका मतलब एक प्रकार का एक ऐसा financial tool है इसे issue करके investment लिया जाता है for example company A है यह जो company A है इसे कुछ पैसे चाहिए company में invest करने के लिए तो यह company A कुछ bonds जारी करेगी that will be a kind of paper जिसे एक person X खरीच सकता है इसके बदले में वो company A को कुछ पैसे देगा जिस price का वो bond है इसके बदले में इस individual X को यह company एक certain time frame में returns या फिर ब्याज देती रहेगी so it's very clear कि bonds जो होते हैं वो एक प्रकार के debt instruments होते हैं अब इस debt instrument को green bond इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो भी investors in bond को जारी करके पैसे एकठा करता है वो उसका इस्तेमाल environment friendly investment में करता है या purpose से करता है green bond में कई तरीके के tax incentives भी रिये जाते हैं ऐसे लोगों को जो ऐसे bonds खरीदते हैं ताकि investors green field में पैसे invest करने को लेकर incentivize हो उन्हें भी फायदा मिल जाए और हमारा environment भी बहतर रहे हमारे जो environment को लेकर objectives हैं targets हैं वो भी पूरे होते रहे world bank ने for the first time official green bond 2009 में जारी किया था इंडिया में सबसे पहले green bond जारी करने वाली entity यस बैंक थी जिसने 2015 में green infrastructure bond जारी किये थे सेभी ने 8 categories को allocate किया है जहां पर investment अगर करना है तो green bond की जरिये पैसे मांगे जा सकते हैं investors से renewable energy, clean transportation sustainable water management climate change energy efficiency sustainable waste management land use and biodiversity conservation यह art fields है यह article है वो MGIEP के पारे में है इसका full form है महात्मागादी Institute of Education for Peace and Sustainable Development हमारे education minister ने अभी हाल ही में इसमें participate किया जहां पर उन्होंने national education policy को संग्यान में लिया उन्होंने यह भी कहा कि जो new education policy है वो sustainable development goal और UNESCO के जो भी एजिंडाज है जो भी उनके objectives है उनसे बिलकुल मेल खाता है MGIEP यह United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization यानि कि UNESCO का category 1 research institute है UNESCO के category 1 research institute होने का मतलब यह है कि यह member states में developmental capacity को या scientific capacity को enhance करता है particularly developing countries में यहां पर UNESCO की हम बात कर रहे थे तो UNESCO के संबन्द में बात यह है कि MGIEP को कब establish किया गया तो देखे इसे establish किया गया था 2012 में जहां पर UNESCO और Government of India ने मिलकर इसे establish किया था यहां पर अगर हम इसके working की बात करें तो यह जो member governments है उनको support करता है advocate करता है कि researches वगएर अच्छे से चलते रहें और countries की जो scientific capability है वो enhance हो वो youngsters को mobilize करते हैं ताकि वो United Nations के sustainable development goals के मताविक अपनी-अपनी communities में जो education के संबंद में capacity है उसको थोड़ा enhance करें sustainable education के लिए काम करते हैं peace education के लिए काम करते हैं MGIEP और UNESCO यह बहुत important role play करेंगे National Education Policy 2020 के implementation में हमारा अगला article Indian Telecom Service and Performance Index से related है हाल फिला हाल में try मतलब कि Telecom Regulatory Authority of India ने इस report को जारी किया है इस report के अंदर जब इस index की बात हो रही थी तो इसके parameters को इन्होंने इस हिसाब से रखा है कि कितने लोग अभी हाल फिला हाल में Telecom subscribers हैं कितने लोग अभी internet या broadband use कर रहे हैं कितने लोग cable service या फिर broadcasting service को use कर रहे हैं कितना revenue generate हो रहा है कितना use हो रहा है data कितना use करते हैं इन्ही सब बातों पर ये पूरा performance index based है इस report के कुछ highlights इस हिसाब से हैं कि हाल फिलाल के समय में हम देख रहे हैं कि पिछले quarters के comparison में इस quarter में जो telephone subscribers हैं उनका 0.7% इजाफा देखने को मिलता है लेकिन ये जो 0.7% का इजाफा है अगर उसको previous year से compare करें न तो previous year में इसी quarter में हमें और ज़्यादा increment देखने को मिलाता है मतलब पिछले साले comparison में कम ही बड़ोतरी हुई है बड़ोतरी तो हुई है लेकिन कम हुई है जो total number of internet subscriber हैं उनमें भी जाफा देखने को मिला है 3.66% का जो broadband subscriber हैं वो भी बड़े हैं लेकिन narrow band subscriber कम हो गए हैं यहाँ पर आपके मन में एक question आता है और इसका answer आपको comment section में बताना है कि ये जो broadband है और narrow band है जगों के बाद उस समय के बाद जो telecom service है इंडिया में वो काफी अच्छे से grow कर रही है सबसे पहला article आज हमारा global fire power index 2021 से related है हाल फिलहाल में ये जो global fire power है यहाँ पर fire power का मतलब ये होता है कि आपके पास military power कितनी है और इसी military power को calculate करने के लिए ये index prepare किया गया है इसमें यही बता जाता है कि किसी के पास कितना strength है military में उसके साबसे इनको rank दिया जाता है कितने अच्छे से ये लोग लडाई कर सकते हैं इनके पास land sea या air तीनों mode में कितने conventional weapons हैं जिससे इन लोग की मारक शमता हम decide कर सकते हैं ऐसा कुछ तो इसको लगबग लगबग ऐसे 50 individual factors होते हैं 50 individual factors के आधार पर ये index prepare किया जाता है जैसे कि geographical location क्या है आपका logistical capability कितनी है land force कितने है air force कितना है naval power कितना है आपके पास आपके पास कितना finance है जिससे आप ये सारे लोगों को manage करते हो इसके अलावा आपके पास natural resources कौन-कौन से हैं इवन आपके पास कौन-कौन से हथियार हैं या फिर सब कुछ हम इसमें मलब calculate करके चलते हैं और उसके basis पर फिर हम लोग ये war making capability निकालते हैं key takeaways की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले नंबर पर है United States of America सबसे powerful armed force इनका दिखा गया है इसके बाद Russia है फिर China और चौते नंबर पर इंडिया का rank है इंडिया के पास 542 combat aircraft हैं submarines 17 हैं tanks की बात करें तो 4730 tanks हैं और 37 attack helicopters हैं Pakistan का इसमें दसमार rank है वह आप खुदी समझ लिजए इसमें यहाँ पर इरान, इंडोनेशिया, इसराइल इन सब को सरपास कर चुका है पाकिस्तान और पाकिस्तान की military power काफी जादा दिखाई गयी है इसमें अगला article हमारा Indian Telegraph Act 1885 से related है हाल फिलहाल में दिली और उसके आसपास वाले एरियाज में इंटरनेट सस्पेंट करने की बात की गई थी Union Home Ministry के दबार एक order इशू किया गया था उसके तहट यह order इशू किया जाता है Indian Telegraph Act 1885 के अंदर एक temporary suspension of telecom services, public emergency और public safety rule 2017 के अंदर गताता है यहाँ पर जो भी सरकार है या Union Home Ministry है उसके पास यह पूरा power है उसके पास यह exclusive jurisdiction है इस चीज़ का कि कभी भी वो wired या wireless communication को पूरे के पूरे Indian territory में चाहे वो establish करे वो बंद कर दे उसको maintain करने का पूरा power उसको operate करने का और even उनको license देने का भी पूरा power किसका है यह है Indian government के पास इस पूरे Indian telegram act 1885 के अंतरगत कोई भी wired या wireless telegraphy होती है या telephones होते हैं कोई भी radio communication या digital data communication है उसको भारतिय सरकार govern कर सकती है यहाँ पर इस act के अंतरगत government के पास यह भी power आता है कि वो phone lines हमारी tap कर सकता है लेकिन वो भी Indian constitution के defined limits के अंदर ही साथी साथ यह communication को भी monitor कर सकता है for security purposes section 5 clause 2 इस act का यह कहता है कि center और state government किसी भी public emergency के time पर या फिर public safety के interest में या फिर हमारी भारत की sovereignty और integrity के interest में या फिर किसी state की security के लिहाद से ऐसे actions ले सकती है अगला article हमारा Padma Awards से related है हाल फिलहाल में साथ लोगों को Padma Vibhushan से समानित किया गया है Padma Bhushan से 10 लोगों को और Padma Shri से 102 102 लोगों को Padma Awards annually Republic Day मतलब की 26 January को announce किया जाता है सबसे पहली बार 1954 में इसको institute किया गया था और यह one of the highest civilian honors है हमारे पूरे इंडिया में यहां पर इसका major objective यही है कि जहां पर एक public service की बात आती है ऐसे field या ऐसी जगहों पर जो भी activities या कोई भी लोग कोई recognizable काम करते हैं जिनके achievements को हम सराहते हैं ऐसे लोगों को हम इन awards से समानित कर सकते हैं इसका जो selection process होता है इसके लिए Padma Award Committee बनती है Padma Award Committee Prime Minister के द्वारा constitute किया जाता है हर साल और इन ही के recommendations पर यह award दिया जाता है यह award President of India प्रेजेंट करते हैं March या April के month में वही तीन categories है Padma Awards की Padma Vibhushan सबसे उचा फिर उससे नीचे Padma Vibhushan और फिर उससे नीचे Padma Shri यहाँ पर भारत रतन एवार्ड भी मिलता है जो की इंडिया का या फिर अपने देश का सबसे बड़ा civilian award है हाई यह civilian award है यह भी हमारे human endeavor को अगर कोई exceptionally treat करता है उनको service provide करता है तो उन सब के लिए यह भारत रतन एवार्ड भी दिया जाता है यह भी Prime Minister के द्वारा President of India मतलब जिसको भी Prime Minister recommend करता है उसको President of India present करता है भारत रतन लेकिन यह साल में maximum तीन लोग को ही मिल सकता है यह एक major difference है यहाँ पर इस टाइम जो पदमे विभूशन 7 Recipient Awards है आप यहाँ पर उनके फोटो और उनके नाम एक बार आराम से स्लाइट पॉस करके पढ़ सकते हो 2020 के बारे में हाले में जो एन्वल इवेंट है Ministry of Education का वो दुबारा नीट होती है उन पर फोकस किया जाता है कि वो भी अपने टैलेंट को डिस्प्ले कर पाए है और यह जो इनिशेटिव है Department of School Education Literacy का है जो कि Human Resource Ministry के अंदर ही आती है और इस बार यह ऑनलाइन किया गया था त्रू डिजिटल प्लाटफर्म जहाँ पर इंडिजिनिस ट्वाइज और गेम सेग्मेंट को भी इंट्रिद्यूस किया गया था तैकि उसके थुरू भी बच्चे अपनी कला को परदरशेत कर पाए इसके अरावा दो और इनिशेटिव है जैसे कला संस्कृति विकास योजना तो हमारा आगला आर्टिकल एक कागस की बारे में इस कागस का नाम है मुन्पा जो के हाथों से बनाया जाता है और जगा इंपोर्टेंट है अरुनाचल प्रदेश इस जगा को आपको याद रखना है और ये जो कागस है ये बहुत पहले से बनाया जा रहा है दीरे-दीरे इसको जो बनाने का काम है वो दीरे-दीरे डिकलाइन हो गया क्योंकि मार्केट में सस्ता चाइनीज कागस आ गया था इसमें कुछ खासियत है और ये किसने बनाया ये भी आप याद रखें के वी आईसी की मेहनत से इनके कमिट्मेंट से ये रिवाई हूपाया है जो अरुनाचर प्रदेश का ये कागस है ये तबंग किससे में बनाया जाता है इस कागस को कहते है मौन्शोंगू इतना याद रखना है ये यूज क्यों होता था जो बुद्धिस्ट स्क्रिप्चाज है आपने पढ़ा होगा तिरी पिटक और ये सारी जो इंपोर्टन किताबे हैं बुद्धिसम जे सम्मंदित उनको लिखने के लिए ये कागस यूज किया जाता था और इसका एक्सपोर्ट भी होता था तिबबत में भूटान, थाइलेंड, जापान इतनी दूर दूर तक इस कागस को भेजा जाता था धीरे धीरे चाइनीज जो कागस है उसने इसको रिप्लेस कर दिया खासियत यह है कि शौंगू शेंग करके जो एक पेड की छाल होती है उससे बनाया जाता है तो इस कागस में medicinal values भी होती है अगला article है जो फिल्म मीडिया है चार फिल्म मीडिया उनको मर्च कर दिया गया है अब कौन-कौन से जो चार यूनिट से उनको मर्च कर दिया गया है यह देख लीजए पहले तो ND, NFDC जो है वो एक Central Public Sector Undertaking है 1975 में इस चीज को बनाया गया था किस चीज के लिए आपको मालूम है पिक्चर है जो सरकार बनाती है वो बेसिकली किस चीज के लिए होती है ताकि वो अपने जो प्रमोशन करना है अपने कुछ आइडियाज है अपने प्रोग्राम जो उनको प्रमोट करना है चाह स् इसके बाद दूसरा जो यूनिट था वो बच्चों की जो फिल्म होती है चाइड़ फिल्म सुसाइटी से संबंदे था 1955 में इसको बनाया गया ताकि आप वेल्यू बेस्ट बच्चों को आप एंटरेटेनमेंट खेल खेल में या फिर एंटरेटेन करते हुए कुछ सिखा पाएं तीसरा है नाशनल फिल्म आर्काइब्स अफ इंडिया इसके अलावा चौथा जो है वो है डारेक्टरेट फिल्म फेस्टिबल इनकी डेट्स आप देख लेए इन 1964-73 में बनाया गया हलाकि इस तरीके के डेट्स नहीं पूची जाती है एक जनरल आइडिया आपको इन चीजों का होना चाहिए कि खबर ये भी थी इसके साथ में एक इंपोर्टन खबर है पुलिस रिफॉर्म से संबंदित जिसको आप मेंस में ज्यादा बैतर तरीके से यूज़ कर सकते हैं इन कबारजन टू प्रिलम्स यहाँ पर देखिए नाशनल पूलिस कमिशन बनता करते हैं पुलिस को अपने हिसाब से चलाने का, कंट्रोल करने का प्रयास करते हैं या क्रिमिलाइज़ेशन होता है जो करप्शन में सनलिप्त हो जाते है या क्रिमिनल अक्रिविटीज में पुलिस इंवाल्व हो रही थी उचीज के उपर बदमनाब कमिटी बनाई गए जो 1861 का पुलिस सेक्ट था उसको रिप्लेस करा जाता है नया मॉडल 2005 में दिया जाता है फिर आता है 2006 में सुप्रीम कोड डेरेक्टिव इस तरीके से आपको नाम बस याद रखने है सुप्रीम कोड के बाद सेकेंड अड्मिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स आएंगे जो जाने से तनी गवराट क्यों है बाद में जस्टिस थॉमिस कमिटी 2010 में अपनी रिपोर्ट देती है और सुप्रीम कोड डेरेक्टिव जाते हैं 2018 में जो रीसेंट डेरेक्टिव रिफॉर्म ने दिये हैं 2018 जिसमें पुलिस रिफॉर्म पर बात करे जा रही है और इंप्लिमेंटेशन जो करने की बात है 2006 के जो डेरेक्टिव हैं उनको इंप्लिमेंट करने की बात कही गई है तो आज के इस सेशन में बस इतना ही थैंक यू अरे मच